हेलो दोस्तों, आज हम आपको जीवन में आने वाली अमूल्य बातें, अच्छी बातें जो हमारे जीवन में काफ़ी लाभदायक होती हैं, उनके बारे में बताएँगे। सुनिए। जीवन को अधिक खर्चीला नहीं बनाना चाहिए। अधिक खर्चीला जीवन मनुष्यों को रुपये का दास बना देता है, जिसके कारण अनेक पाप करने पड़ते हैं। मनुष्य जीवन के समय को अमूल्य और क्षणिक समझकर उत्तम से उत्तम काम में व्यतीत करना चाहिए। एक क्षण भी व्यर्थ नहीं बिताना चाहिए। मन से भगवान का चिंतन, वाणी से भगवान के नाम का जाप, सबको नारायण समझकर शरीर से जग जनार्दन की निस्वार्थ सेवा ही यही उत्तम से उत्तम कार्य है। द्विजाति मात्र को उचित है कि नित्य सूर्य सूर्योदय और सूर्यास्त से पूर्व ही संध्योपासन और गायत्री मंत्र जप करें। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सोना निषिद्ध होता है। एकांत में मन को सदा यही समझाना चाहिए कि परमात्मा के सिवा किसी का भी चिंतन न करें, क्योंकि व्यर्थ चिंतन से बहुत हानि होती है। स्वावलंबी बनना चाहिए, स्वावलंबन अमृत है। बोलने के समय बहुत विचार कर सत्य, प्रिय, मित और हित के वचन बोलने चाहिए। हमको हमेशा सकारात्मक रहना चाहिए। सकारात्मक सोच एक मानसिक स्थिति, दृष्टिकोण और विचारों की एक अवस्था है। हमारा सकारात्मक दृष्टिकोण हमें निरंतर विकास की ओर उन्मुख करता है। सकारात्मक सोच से हम कभी भी पराजित नहीं होते, बल्कि हर परिस्थिति में उत्साह से भरे होते हैं। सकारात्मक सोच के व्यक्ति जीवन में नई बुलंदियों की ओर अग्रसर होते हैं। कन्याएँ प्रतिदिन सुबह शाम सात बार सीता माता और कुंती माता नामों का उच्चारण करें तो वे पतिव्रता होती हैं। कोई व्यक्ति हमसे नाराज़ हो, हमारे प्रति उसका भाव अच्छा न हो, तो प्रतिदिन सुबह शाम मन से उसकी परिक्रमा करके दंडवत प्रणाम करें। ऐसा करने से उसका भाव बदल जाएगा। फिर वह व्यक्ति कभी मिलेगा तो उसके भाव में अंतर दिखेगा आपको। किसी व्यक्ति का स्वभाव खराब हो तो जब वो गहरी नींद में सोया हो तब उसके श्वासों के सामने मुख करके धीरे से कहें कि तुम बड़े अच्छे हो, तुम्हारा स्वभाव बड़ा सुंदर है, तुम्हारे में क्रोध नहीं है आदि। कुछ दिन ऐसा करने से उसका स्वभाव सुधरने लगेगा। जो व्यक्ति रात्रि साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे तक अथवा ग्यारह से एक बजे तक जागकर भजन स्मरण नाम जप करता है, उसको अंत समय मूर्छा नहीं आती और भगवान की स्मृति बनी रहती है। <clears throat> हमें स्वास्थ्य के लिए भी ध्यान रखना चाहिए। स्वास्थ्य के लिए हमें सूर्योदय से पूर्व उठकर शुद्ध वायु में टहलना, स्नान, संध्या तथा सूर्य नमस्कार करना चाहिए। भोजन शुद्ध, सात्विक और सादा होना चाहिए। गुड़, फल, हरी सब्जियाँ, दूध का सेवन स्वास्थ्य के लिए विशेष लाभदायक है। पीने का पानी साफ और शुद्ध होना चाहिए। प्रातः उठकर तांबे के पात्र में रखा हुआ सवा लीटर जल पीना चाहिए। भोजन के समय नाम मात्र को जल पीना चाहिए। भोजन के एक घंटे बाद ही इच्छा अनुसार जल पीना चाहिए। घर साफ सुथरा और कमरा हवादार होना चाहिए। जाड़े में भी हवा आने के लिए खिड़कियाँ खुली रखें।
सोने के लिए कपड़ा ढीला तो स्वच्छ होना चाहिए। सोन, सोना, उठना, आहार व्यवहार तथा श्रम समय से और नियमित होना चाहिए। इंद्रियों का संयम, सद्गुणों का संचय तथा तामसिक वस्तुओं का त्याग स्वास्थ्य रक्षा के लिए आवश्यक है। हमें हमेशा अपने स्वास्थ्य की हमेशा ही रक्षा करनी चाहिए। हमेशा हमें वही करना चाहिए जो सही हो, क्योंकि हमारा स्वस्थ शरीर ही स्वस्थ मस्तिष्क को जन्म देता है। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धु च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव त्वमेव सर्वं मम देव देव। हम भगवान के ही हैं। हम जहाँ भी रहते हैं भगवान के ही दरबार में रहते हैं। हम जो भी शुभ काम करते हैं भगवान का ही काम करते हैं। शुद्ध सात्विक जो ही पाते हैं भगवान का ही प्रसाद पाते हैं। भगवान के दिए प्रसाद से भगवान के ही जनों की सेवा करते हैं। यही भाव हमें निरंतर अपने मन में रखना चाहिए। अगर ये भाव हम रखेंगे तो हमारा जीवन अच्छा और स्वस्थ चलता रहेगा। हमारे परिवार पे हमेशा भगवान की कृपा बनी रहेगी, हमारे ऊपर हमेशा भगवान की कृपा बनी रहेगी और हम ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाएँगे और तरक्की करते जाएँगे। तो दोस्तों, बस हमारा तो यही कहना है कि बस अपना जीवन में भगवान का नाम लें और दूसरों की सेवा सहायता करें। भगवान आपकी हमेशा रक्षा करेंगे। धन्यवाद।